हेलो दोस्तों, how are you? आप सभी लोग कैसे हैं? आप सभी का स्वागत है हमारे इस ssc adda247 के परिवार पे, आपका अपना परिवार। दोस्तों मैं आज एक ऐसी चीज़ लेकर आया हूँ जो कि नॉर्मली आपके बैंकिंग, एसएससी या कोई भी स्टेट एग्जाम या फिर कुछ भी कहीं भी पूछा जाता है, और अगर बाई चांस ये वाली चीज़ ना आए आपको तो आपको ये क्वेश्चन छोड़ना पड़ता है और आपके मार्क्स चले जाएंगे। और होता कुछ नहीं होता, बहुत बेसिक सी चीज़ है और आपको वो मैं सिखाने वाला हूँ आज। ठीक है, आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। आप सभी का स्वागत है हमारे इस सेशन में। मैं कुछ ऐसे क्वेश्चन है कि लैडर फॉर्म होती है, लैडर प्रॉब्लम्स होती है, लैडर प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना है वो मैं बताने वाला हूँ। कुछ ऐसी फॉर्म्स होती हैं क्वेश्चंस की, कुछ ऐसी फॉर्म्स करती हैं और हम बहुत जल्दी इसको उन क्वेश्चंस को सॉल्व भी कर लेंगे। ठीक, तो कैसे सॉल्व करेंगे पहले तो मैं दिखा देता हूँ। हर टाइप लेकर आया हूँ मैं लैडर फॉर्म का, मोस्टली जो जितने भी टाइप हो सकते हैं वो टाइप लेकर आया हूँ और उनको आज हम कवर करने वाले हैं इस क्लास के अंदर। आ, पर उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको संपूर्ण मैथ्स पढ़नी है तो संपूर्ण maths complete maths by Ashish sir लिखेंगे ssc adda247 पर जाकर, और आपको एक कंप्लीट ट्रिग्नोमेट्री, कंप्लीट आपको ट्रिग्नोमेट्री मिल जाएगी, कंप्लीट आपको ज्योमेट्री मिल जाएगी। और अगर आप complete maths by Ashish sir search करते हो तो आपको परसेंटेज का ऐसे अलग अलग टॉपिक्स मिल जाएंगे, ऐसी एवरेज के अलग अलग टॉपिक्स मिल जाएंगे, ऐसी आपको एल्जेब्रा के, ऐसी ज्योमेट्री के, ऐसी ट्रिग्नोमेट्री के, ऐसी एस आई सी आई के मिल जाएंगे, और संपूर्ण एक ही वीडियो में परसेंटेज भी आपको मिल जाएगा, संपूर्ण प्रतिशत। तो ये क्लासेस हैं, आप जाकर देख सकते हो, ये पूरी पूरी क्लासेस हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। तो ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है, एक मिनट इसको हटा देते हैं, इनके ऑप्शंस को हटा देते हैं ना, थोड़ी देर के लिए उनको ऑप्शन को हटा देते हैं, ऑप्शन छोड़ दीजिए, ऑप्शन छोड़ दीजिए। ठीक है, देखिए भाई, ऐसा अगर आपके पास क्वेश्चन आ गया, ये आपके पास क्वेश्चन आ गया, तो करना कैसे है? अगर इसको बेसिक से करें, अगर इसको बिल्कुल ही बेसिक से सॉल्व करें तो दोस्तों अगर बेसिक से सॉल्व करते हैं तो क्या आ जाएगा, नीचे ये one plus two by three कितना आ जाएगा हमारे पास, यहाँ वन है प्लस नीचे हमारे पास वन प्लस ये आ जाएगा वन प्लस यहाँ पर वन कितना आएगा, one plus two by three कितना होता है हमारे पास, one plus two by three कितना होगा हमारे पास, फाइव बाई थ्री हो जाएगा। अच्छा, इसको भी सॉल्व करते हैं दोस्तों, अगर इसको भी सॉल्व करते हैं, ये थ्री ऊपर चला जाएगा, ये थ्री ऊपर चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा दोस्तों, थ्री बाई फाइव बन जाएगा। अच्छा, इसको सॉल्व करते हैं दोस्तों तो क्या बन जाएगा हमारे पास, ये वाला पार्ट क्या बन जाएगा, एट बाई फाइव बन जाएगा दोस्तों। ये हमारे पास पार्ट कितना बन जाएगा दोस्तों, एट बाई फाइव बन जाएगा। अच्छा, ये फाइव ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा, one plus five by eight, तो हमारे पास उत्तर कितना आएगा, eight plus five thirteen by eight, तो उत्तर कितना आएगा हमारे पास, तेरह बटे आठ आएगा। उत्तर कितना आएगा दोस्तों हमारे पास, तेरह बटे आठ आएगा। अगर बिल्कुल बेसिक से करते हैं तो आराम से इसको तेरह बटे आठ उत्तर आ जाएगा। पर खैर हमें बेसिक से नहीं बताना, हमें आपको पूरा पूरा तरीके से बताना है। क्वेश्चन ये है दोस्तों, इसे करना कैसे है आइए देखते हैं।
देखिए इसे करना कैसे, आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को। One plus one, one plus one, one plus two by three, ये क्वेश्चन है हमारे पास। एक बहुत ही बेसिक से देख लीजिए, फिर उसको आराम से हम इसको सॉल्व करेंगे आगे वाले क्वेश्चंस, आने वाले क्वेश्चंस में। ठीक, तो करना क्या है, कितनी बार प्लस है, एक दो तीन, मतलब कितनी बार हमारे पास साइन है, प्लस हो या माइनस कुछ भी, तो एक दो तीन, तीन बार है, तो तीन बार ऐसे डॉट लगा देंगे, तीन बार ऐसे डॉट लगा देंगे। ठीक है, तो आपको आपको दिख रहा है यहाँ पर हमारे पास कितनी बार है, एक दो तीन, तो तीन बार हमने क्या कर लिया, इसको मैं इधर कर देता हूँ, इस क्वेश्चन को इधर कर देता हूँ, तो हम क्या कर लेंगे, तीन बार डॉट लगा देंगे, तीन बार डॉट लगा देंगे ऐसे, क्योंकि तीन बार प्लस है, एक दो तीन। अच्छा, स्टार्टिंग में क्या है हमारे पास, स्टार्टिंग मतलब हमारे पास यहाँ पर कितना है, यहाँ पर हमारे पास टू बाई थ्री है, यहाँ पर हमारे पास कितना है टू बाई थ्री, तो यहाँ पर टू बाई थ्री ही लिख देंगे ऐसे, दो बटे तीन, तो यहाँ दो बटे तीन ही लिख देंगे। अच्छा, अब क्या करना है, पहला साइन प्लस है, फिर प्लस है, फिर प्लस है, तो हमारे पास पहले भी प्लस है, फिर प्लस है और फिर प्लस है। तो क्या करना है, पिछले वाले को, पहली बार क्या हो रहा है प्लस, तो पिछले वाले को, इसको पिछले वाले से प्लस करना है, क्योंकि पहले प्लस कर रहे हैं। तीन और दो कितना आएगा, पाँच आएगा। अगली बार भी क्या करना है, प्लस करना है, तो इस पाँच को पिछले वाले से प्लस करना है, तो पाँच और तीन कितना आएगा, आठ आएगा। अब जो आठ आ गया है, फिर से क्या करना है, प्लस करना है अगली बार, तो फिर पिछले वाले को क्या करना है, प्लस करेंगे, तो आठ प्लस पाँच तेरह, तो ये तेरह आ गया और ये आठ, तो हमारे पास उत्तर कितना आएगा, तेरह बटे आठ। यही हमारे पास क्या आ जाएगा, उत्तर आ जाएगा। क्लियर है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। कुछ नहीं करना, एक दो तीन, तीन बार है तो तीन डॉट लगा दिए। अच्छा, तीनों बार क्या है, प्लस प्लस प्लस, लास्ट में क्या है, दो बटा तीन है, तो यहाँ पर दो बटा तीन। अभी तो हमारे पास यहाँ सारे सारे एक है, इसे चेंज भी करेंगे। ठीक, तो दो बटा तीन, तो दो बटा तीन आ गया, पहले भी प्लस, दूसरी बार प्लस, तीसरी बार प्लस, फिर तीन को पीछे प्लस करेंगे, प्लस क्यों करेंगे, क्योंकि प्लस है पाँच, अगली बार भी प्लस है, पाँच और तीन आठ, अगली बार भी प्लस है, तो आठ और पाँच तेरह, तेरह बटे आठ उत्तर आ जाएगा। ठीक, कुछ ऐसा ही मैं आपको एक और क्वेश्चन देता हूं और फिर वो आपको समझ में आएगा। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन, इस वाले क्वेश्चन को करते हैं दोस्तों। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा ईजी है, कोई डिफिकल्टी होनी नहीं चाहिए आप लोगों को। क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या लिख लेंगे, थ्री बाय फाइव लिख लेंगे, थ्री बाय फाइव लिख लेंगे। फिर क्या करेंगे, तीन बार एक दो तीन, तीन बार चल रहा है तो तीन बार प्लस है, तो ये तीन बार डॉट लगा लिया, तीनों बार प्लस ही है, तो इसे पिछले वाले से प्लस करेंगे, पाँच और तीन आठ आ जाएगा। अच्छा, आठ और पाँच को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, तेरह आ जाएगा। आप भी साथ साथ उत्तर दीजिएगा, ठीक है। अच्छा, तेरह और आठ को प्लस कर दिया तो कितना आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा। तो उत्तर हमारे पास इन्हीं से आ जाएगा, लास्ट वाले से, तो इक्कीस बटे तेरह हमारे पास क्या आ जाएगा उत्तर, लास्ट वाले से उससे पहले वाला पिछले वाला, इक्कीस बटे तेरह हमारे पास उत्तर आ जाएगा। Answer is C option, answer is C option. Clear, कोई दिक्कत तो नहीं है?
तो जितनी बार चल रहा है उतने डॉट लगा लो, तीन बार चल रहा है तीन बार डॉट लगा लिए, तीन बटा पाँच, तीन बटा पाँच, पाँच और तीन आठ, प्लस करना क्योंकि प्लस है, फिर आठ और पाँच तेरह क्योंकि प्लस है, फिर से प्लस है, यहाँ प्लस प्लस और फिर प्लस, ठीक है, और फिर तेरह और आठ इक्कीस क्योंकि लास्ट में भी प्लस ही है, तो इक्कीस बटे तेरह हमारे पास उत्तर आ जाएगा। ठीक, हर टाइप लेकर आया हूँ, ऐसा नहीं कि एक ही टाइप है, अलग अलग प्रकार के टाइप्स हैं जितने भी लेटर फॉर्म में बनते हैं, चाहे प्लस वाले भी होंगे साथ साथ माइनस वाले भी करेंगे, तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। और वो वाले क्वेश्चन भी करेंगे जो इससे रिलेटेड एग्जाम में आए हुए हैं। देखो अब ये इतना बड़ा है हमारे पास, कितनी बार प्लस है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार, दो बटा तीन लिखा हुआ है लास्ट में, दो बटा तीन, और हमारे पास प्लस कितनी बार है, ये कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार है। तो हम क्या करेंगे, एक दो तीन चार पाँच। उत्तर दीजिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में और बताइए इसका उत्तर कितना होगा। देखो तीन और दो हमारे पास क्या आ जाएगा दोस्तों, पाँच आ जाएगा, फिर से प्लस करना है, पाँच और तीन क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा, फिर से प्लस करना है, आठ और पाँच कितना आएगा, तेरह आ जाएगा। अच्छा फिर से प्लस करना है, तेरह और आठ कितना आ जाएगा हमारे पास, इक्कीस आ जाएगा, और फिर से प्लस करना है, इक्कीस और तेरह हमारे पास कितना आ जाएगा जरा बताइए, हमारे पास थर्टी फोर आ जाएगा। ठीक, अगर आप, क्योंकि यहाँ पर भी प्लस है दोस्तों, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, तो दोस्तों आपको साफ साफ दिख रहा है मेरे भाइयों, साफ साफ दिख रहा है, तीन और दो पाँच आ जाएगा, पाँच और तीन आठ आ जाएगा, आठ और पाँच तेरह आ जाएगा, तेरह और आठ इक्कीस आ जाएगा, और फिर इक्कीस और तेरह चौंतीस आ जाएगा। ठीक, तो उत्तर हमारे पास कितना आएगा, चौंतीस बटे इक्कीस, उत्तर आ गया दोस्तों बी ऑप्शन। ठीक, क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। ठीक, चलिए ऐसा क्वेश्चन भी अगर आ जाता है, मतलब हमें यहाँ पर इसकी वैल्यू नहीं निकालनी है, यहाँ पर x की वैल्यू दे रखी है और हमें टू एक्स प्लस फोर की वैल्यू निकालनी है। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है जो कि नॉर्मली आ सकता है, किसी भी एग्जाम में, स्टेट एग्जाम में भी आ सकता है, जरूरी नहीं कि सिर्फ एसएससी या रेलवे या फिर बैंकिंग में आ सकता है, किसी भी एग्जाम में आ सकता है। ठीक, तो हमारे पास क्या करेंगे, कितनी बार है, एक दो तीन चार, है ना, एक दो तीन चार, चार बार है, लास्ट में क्या है, एक बटा दो, तो एक बटा दो लिख लेंगे और चार बार, एक दो तीन चार, इधर कर लो, इधर कर लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उधर जगह है, ठीक है, इधर कर लेते हैं। अच्छा प्लस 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 प्लस, तो यहाँ भी प्लस हो रहा है, यहाँ भी प्लस हो रहा है, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस। ठीक दोस्तों, अब देखो ध्यान से, यहाँ पर प्लस करना है तो दो और एक क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, फिर से प्लस करना है, तीन और दो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और मुझे लगता है तुम्हारा उत्तर आ भी जाएगा आराम से। पाँच और तीन कितना हो जाएगा, आठ आ जाएगा, और यहाँ पर आठ और पाँच कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा।
तो उत्तर कितना आया दोस्तों हमारे पास, तेरह बटे आठ। उत्तर कितना आया, तेरह बटे आठ। तो ये किसकी वैल्यू है, एक्स की वैल्यू है। ये किसकी वैल्यू है, एक्स की वैल्यू, क्योंकि हमने तो इसकी वैल्यू निकाली ना, हमने तो इसकी वैल्यू निकाली, तेरह बटे आठ आ गया। हमें निकालना क्या है, टू एक्स प्लस फोर। हमें निकालना क्या है, two x plus four. X कितना है हमारे पास, तेरह बटे आठ आ गया और प्लस फोर, दो से कटेगा कितना आएगा, चार, तेरह बटे चार प्लस चार तो तेरह, चार इंटू चार सोलह बटे में चार, तो तेरह प्लस सोलह, तेरह प्लस सोलह हमारे पास उनतीस आता है, तो तेरह प्लस सोलह उनतीस, उनतीस बटे चार, मतलब डी ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि हमने ये कैसे किया है, कोई इसमें गड़बड़ नहीं हुई होगी। ठीक, चलिए अब ऐसे क्वेश्चन देखो, अब यार आप आराम से कर ही सकते हो। अब इसको देखो, इसमें माइनस है, मैंने कहा था ना हर टाइप कराएंगे, प्लस वाला हो गया, अब हम माइनस वाला भी कराएंगे। माइनस में बस माइनस हो जाएगा पिछले वाले से। जैसे कि यहाँ पर देख लेते हैं, एक बार ट्राई कर लेते हैं कैसे। तो तीन बार है माइनस माइनस माइनस, तो एक बटा चार लिखा हुआ है लास्ट में, और तीन बार चल रहा है, ठीक है, और तीनों बार क्या है, माइनस है, ठीक है, क्लियर। अब क्या करेंगे, चार को पिछले वाले से माइनस करेंगे, क्योंकि माइनस है ना, पहले प्लस करते थे, अब क्योंकि माइनस है तो चार में से एक माइनस होगा तो कितना आ जाएगा, तीन। फिर से माइनस है, अगले बार भी माइनस ही करना है, तो तीन में से चार माइनस करेंगे, तीन में से चार अगर माइनस होगा तो कितना आएगा, तीन में से अगर चार माइनस होगा तो माइनस वन। अच्छा, अगली बार फिर से माइनस, तो माइनस एक से तीन माइनस करेंगे, माइनस एक से माइनस मतलब माइनस एक से तीन माइनस करेंगे तो कितना आएगा, माइनस चार। तो उत्तर आएगा दिस अपॉन दिस, उत्तर आएगा माइनस चार अपॉन माइनस वन, माइनस से माइनस कट जाएगा तो चार अपॉन एक, मतलब उत्तर कितना आएगा, चार आएगा। That means C is the right option. C ही हमारे पास क्या है, सही उत्तर है। सी ही हमारे पास क्या है, सही उत्तर है। क्लियर, कोई दिक्कत तो नहीं है इसके अंदर। ये हमारा पांचवा क्वेश्चन था, बोलिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, ट्राई कीजिए आराम से, ट्राई कीजिए। यहां पर चार बार माइनस है, यहां पर चार बार माइनस है, तो सबसे लास्ट में यहां पर एक बटा पांच लिख लेंगे, मतलब ये लिख लिया जो यहां पर लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा, चार बार है तो एक दो तीन चार, चार बार है। चारों बार क्या हो रहा है मेरे दोस्तों, <clears throat> माइनस।
देखो पहले वाले जो क्वेश्चन करवाए उनमें सब में प्लस था, अब जो क्वेश्चन करवाया मैंने इन इसमें माइनस है, और अब ऐसे क्वेश्चन भी कराऊंगा जिसमें प्लस भी होगा माइनस भी होगा। ठीक, ओके। तो हमारे पास यहाँ पाँच से एक माइनस कर दिया, क्यों माइनस क्यों किया, क्योंकि माइनस हो रहा है चार। फिर चार से पाँच माइनस कर दिया, कितना आ गया माइनस एक, और फिर माइनस एक से चार माइनस कर दिया माइनस पाँच, और फिर माइनस पाँच से माइनस एक माइनस कर दिया। माइनस पाँच से माइनस एक को अगर माइनस करेंगे, माइनस पाँच से माइनस एक को माइनस करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, माइनस चार ही आ जाएगा, है ना, प्लस हो जाएगा नहीं तो चार ही आ जाएगा। उत्तर क्या आएगा दोस्तों, दिस अपॉन दिस, तो कितना आएगा चार माइनस चार और माइनस पाँच, तो माइनस से माइनस कट जाएगा तो चार बटे पाँच उत्तर आ जाएगा। ठीक, फिर से बताना है, फिर से बताना है, फिर से बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, फिर से बता देंगे। देख ले, फिर से देख लेते हैं, फिर से देख लेते हैं। देखिए हमारे पास एक बटा पाँच लिखेंगे यहाँ पर, कितनी बार है, चार बार है, तो चार बार, एक दो तीन चार, ठीक, माइनस हो रहा है हर बार, ठीक है। पाँच को एक से माइनस करेंगे, पीछे वाले से क्या करते हैं, पीछे वाले से क्या करते हैं दोस्तों, माइनस करते हैं, तो पाँच को एक से माइनस करेंगे तो कितना आएगा चार। फिर दोस्तों चार को पाँच से माइनस करेंगे तो कितना आएगा माइनस एक। फिर से माइनस करना है, माइनस एक को चार से माइनस करेंगे, माइनस एक को चार से माइनस तो माइनस पाँच। अब दोस्तों माइनस पाँच को माइनस एक से माइनस करना है, माइनस पाँच को माइनस एक से माइनस करना है, तो माइनस पाँच और प्लस एक तो कितना आएगा माइनस चार, तो यहाँ कितना आएगा माइनस चार। तो उत्तर क्या होगा माइनस चार बटे में माइनस पाँच, तो उत्तर आएगा माइनस चार बटे में माइनस पाँच, तो माइनस से माइनस कट जाएगा, उत्तर कितना आएगा चार बटे पाँच आ जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, कोई भी दिक्कत नहीं हुई होगी। बोलिए, <clears throat> कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई दुख, कोई दुविधा, कोई कष्ट, कोई पीड़ा? ठीक है, जिसका तुम्हें है इंतजार वो घड़ी तभी आएगी, वो तुम्हारे साथ तभी होगी, वो मतलब तुम्हारी जॉब, ठीक है, जब तुम कुछ अलग करने की ठानोगे या फिर ट्राई करोगे। ठीक है, तो अलग हम कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि आपको पूरा पढ़ाए। अब देखो ये वाला क्वेश्चन आ गया, इसके अंदर प्लस भी है और माइनस भी है। यहाँ पर हमारे पास क्या है दोस्तों, प्लस भी है और माइनस भी है, तो ये भी आराम से करेंगे, कोई आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच, है ना भाई, यहाँ पर प्लस माइनस प्लस माइनस और प्लस, कितनी बार हो गया, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार हो गया, तो पाँच बार। तो लिखना क्या है लास्ट में, एक और पाँच, ये लिखना है, एक बटा पाँच है ना, ये लिखना है एक बटा पाँच, तो लिख लिया। कितनी बार हो रहा है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार हो रहा है, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार डॉट लगा लिया, पाँच बार डॉट लगा लिया ना, एक दो तीन चार पाँच, ठीक। अब दोस्तों देखो ध्यान से, सबसे पहले हमें प्लस करना है, फिर माइनस, फिर क्या करना है प्लस, फिर माइनस, और सबसे लास्ट में क्या करना है प्लस करना है। तो नीचे से चलते हैं, नीचे से चलते हैं, प्लस करेंगे फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, तो plus minus plus minus plus. ठीक, अब क्या करना है, सबसे पहला काम क्या करना है, प्लस करना है। तो पांच में एक प्लस कर लेंगे, छह आ गया। अगला काम क्या करना है, माइनस करना है, तो छह में पांच माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, एक आएगा। अच्छा, अगला काम क्या करना है, प्लस करना है, तो एक में छह प्लस कर देंगे तो कितना आएगा, सात आएगा। अगला काम क्या करना है, माइनस करना है, तो सात में एक माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, छह आ जाएगा। अगला काम क्या करना है, प्लस करना है, तो छह में सात प्लस कर देंगे तो कितना आएगा, तेरह आ जाएगा। तो उत्तर हमारे पास तेरह बटे छह आ जाएगा। तो उत्तर हमारे पास तेरह बटे छह आ जाएगा, जो कि शायद ऑप्शन ए में है। बोलिए बोलिए, क्लियर है, यस और नो, है ना भाई? पहले प्लस हो रहा है, फिर माइनस हो रहा है, फिर प्लस हो रहा है, फिर माइनस, फिर प्लस। तो मैंने क्या किया, एक बटा पाँच का पहले प्लस किया, छः आ गया, फिर माइनस किया, छः और पाँच का डिफरेंस एक, फिर प्लस किया, एक और छः का सम सात, फिर क्या किया, माइनस किया, सात और एक का डिफरेंस छः, फिर प्लस किया लास्ट में, तो छः और सात तेरह, तेरह बटे छः हमारे पास उत्तर आ गया। रुकिए, टेंशन ना लीजिए, ऐसा नहीं है कि मैं एक ही क्वेश्चन दूंगा ये वाला <laughs> एक और क्वेश्चन दूंगा जिनको थोड़ा समझने में दिक्कत हो रही है, तुम्हें लग रहा होगा कि जल्दी जल्दी मैंने कर दिया और आपको समझने में अगर प्रॉब्लम हो रही है तो दोस्तों तो मैं आपको फिर से बता दूंगा। एक और क्वेश्चन आपको दे देता हूं जिससे कि आप भी वो वाला क्वेश्चन आराम से देखे करें। यहाँ देखना कितनी बार हो रहा है, आराम से देखना। तो पहले माइनस फिर प्लस, माइनस फिर प्लस, फिर माइनस फिर प्लस, तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ छः बार हो रहा है। लास्ट में क्या है, दो बटे पाँच है। ठीक, तो एक बार आराम से देख लेते हैं, दो और पाँच है, कितनी बार हो रहा है, छह बार हो रहा है। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छह बार हो रहा है। सबसे पहले क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है, फिर प्लस हो रहा है, फिर माइनस हो रहा है, फिर प्लस हो रहा है, फिर माइनस, फिर प्लस। ठीक है, अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। दो में अगर पांच क्या करना है, सबसे पहले माइनस करना है। सबसे पहले क्या करना है, माइनस। तो दो में पांच से दो माइनस करना है, पांच से दो माइनस करना है तो कितना आ जाएगा, तीन। फिर क्या करना है, प्लस करना है, तो तीन में अगर पांच प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, आठ। फिर माइनस करना है, आठ में अगर तीन माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पांच। फिर क्या करना है, प्लस करना है, तो पांच में आठ क्या कर देंगे प्लस, तो कितना आ जाएगा, तेरह। फिर क्या करना है, माइनस करना है, तेरह में से पांच माइनस करेंगे तो कितना आएगा, आठ। फिर क्या करना है, प्लस करना है, तो आठ में तेरह प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, इक्कीस। तो लास्ट वाला क्या है हमारे पास, लास्ट वाले ये हैं दोनों, ठीक है, तो उत्तर क्या आएगा, इक्कीस बटे आठ। आपका भी उत्तर आ गया होगा, बिल्कुल सही उत्तर आया होगा आपका भी, इक्कीस बटे आठ। क्लियर।
बोलिए। पहले माइनस किया तो पाँच से दो माइनस हो गया, तीन आ गया। फिर प्लस किया, तीन से पाँच प्लस हुआ तो आठ आ गया। फिर भैया माइनस किया तो आठ से तीन माइनस हुआ तो पाँच आ गया। फिर प्लस हुआ तो पाँच से आठ प्लस किया तो तेरह आ गया। फिर माइनस किया तो तेरह से पाँच माइनस किया तो आठ आ गया। और फिर प्लस किया तो आठ में तेरह जुड़ा तो इक्कीस आ गया। इक्कीस बटे आठ हमारे पास उत्तर आ गया। तो हमने प्लस प्लस वाले देख लिए, हमने माइनस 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 सारे माइनस वाले देख लिए, प्लस माइनस भी मैंने आपको ये दो क्वेश्चन बताए। ठीक, आपको शायद समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर आप अब तक पिछले वाले क्वेश्चन देख रहे थे, यहाँ पर एक, यहाँ एक, यहाँ एक ऐसे आ रहा था, है ना, एक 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 ऐसे आ रहा था। अब यहाँ पर मैंने चेंज कर दिया, यहाँ एक है, यहाँ दो है, यहाँ तीन, मतलब यहाँ पर कुछ भी आ सकता है। जैसे कि अगर आप देखोगे पिछले वाले क्वेश्चन देखोगे, यहाँ पर सब में एक है, यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, सब जगह एक लिखा हुआ है। इससे पिछले वाला क्वेश्चन देखोगे, यहाँ भी सारे क्या है, एक लिखे हुए हैं। अच्छा, यहाँ पर देखोगे यहाँ भी सारे क्या है, एक लिखे हुए हैं। अच्छा, यहाँ भी देखो क्या क्या लिखे हुए, सारे एक लिखे हुए हैं। तो अब तक तो मैंने सारे ऐसे ही क्वेश्चन कराए, अब तक तो मैंने सारे ऐसे ही क्वेश्चन कराए जिसमें सब में एक है, बट यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट है। ठीक, सॉल्व कर सकते हैं इसको आराम से, पर इसको सॉल्व कैसे करना है आइए देखते हैं, शॉर्ट में देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करना है। जब आप क्लास में आइए तो आपको शॉर्ट में बताता हूँ। देखो कितनी बार हो रहा है, एक दो तीन, तीन बार हो रहा है, तो यहाँ पर तीन बार कर लेंगे, एक दो तीन। अच्छा, कौन कौन आ, हमारे पास लास्ट में क्या है, एक बटा दो है, तो लास्ट में हमारे पास क्या है, एक बटा दो है, तो एक बटा दो लिख लेंगे यहाँ पर, एक बटा दो। फिर क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले क्या है, तीन है क्योंकि नीचे से स्टार्ट करते हैं, फिर दो है, फिर एक है, तो यहाँ लिख लेंगे तीन दो और एक। अच्छा, आ, तीनों में प्लस ही हो रहा है, है ना भाई, प्लस प्लस प्लस। ठीक, अब ध्यान देना, प्लस ही हो रहा तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, प्लस ही हो रहा तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सबसे पहले तीन, फिर दो, फिर एक। करना क्या है, बहुत ध्यान से सुनना, करना क्या है, बहुत ध्यान सुनना। क्या करना है, इस तीन को दो से गुणा करना है, इस तीन को इस पिछले वाले से गुणा करना है और इसमें ऐड कर देना है। ऐड क्यों करना है, क्योंकि देखो ऐड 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 तीनों में ऐड, तीन दूनी छः और एक सात आ गया। अच्छा, अगले अगले में क्या करना है, इस दो को सात से गुणा करना है, इस दो को सात से गुणा करना है तो कितना आएगा, चौदह, और पीछे वाले से क्या कर लेना है, प्लस कर लेना है, तो दो सत्ते चौदह, चौदह आ गया और दो सोलह। अब क्या करना है, इस एक को सोलह से गुणा कर लेना है, एक को सोलह से गुणा कर लेना है, सोलह, और सोलह पिछले वाले से क्या कर लेना है, प्लस कर लेना है, सोलह, सोलह प्लस सात कितना होता है, तेईस। तो उत्तर कितना आ जाएगा, ये वाला आ जाएगा, तो उत्तर क्या आएगा, तेईस बटा सोलह आ जाएगा। तो उत्तर हमारे पास क्या आएगा, कहाँ गया, तेईस बटा सोलह, ये सी ऑप्शन आ जाएगा। फिर से बताता हूँ, फिर से बताता हूँ, आराम से सुनना बहुत ध्यान से, फिर से बताता हूँ, आराम से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है, कोई डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए इसके अंदर, फिर से बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, देखो फिर से बताता हूँ, फिर से बताता हूँ, फिर अगले वाला क्वेश्चन आप खुद से भी ट्राई करना, मैं तो कराऊंगा ही, आप भी ट्राई करना। क्या है हमारे पास यहाँ पर एक बटा दो और फिर तीन बार प्लस हो रहा है, प्लस लिखने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, सबसे पहली बार किससे, तीन से, फिर दो से, नीचे से चलते हैं, फिर एक से, तो तीन से, दो से और एक से। तो क्या करना है, सबसे पहला काम क्या है हमारे पास, सबसे पहला काम ये है, इसको इससे क्या करना है, गुणा छः और फिर प्लस कर लेना है, यहाँ प्लस कर लेना है, छः और एक सात। फिर इस दो को सात से गुणा करना है चौदह, और इस दो से प्लस कर लेना है, चौदह प्लस दो सोलह। अब इस एक को सोलह से गुणा करना है और पीछे वाले से प्लस कर लेना है। प्लस क्यों करना है, देखो यहाँ प्लस हो रहा है, plus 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 plus, इसलिए प्लस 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 कर रहे हैं। सोलह और सात कितना आ गया, तेईस आ गया, तो उत्तर कितना आएगा, तेईस बटा सोलह। बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, ऐसा ही एक और क्वेश्चन मैं आपको और कराता हूँ, बिल्कुल सेम क्वेश्चन, जिससे कि आपको ये पक्का हो जाए कि भैया हाँ इन क्वेश्चंस को ऐसे करते हैं, है ना। और साइन के अलग वाला भी करवाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, अलग से साइन वाला भी कराऊंगा, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक, ओके, चलो ओके। और अगर बेहतर तरीके से मतलब पूरा पूरा पढ़ना है तो आपको पता है हमारा एसएससी का महापैक है, तो वहाँ पर वाई सेवन सिक्स थ्री कोड लगाकर आप एसएससी का महापैक ले सकते हो। आपको वहाँ सब कुछ ही पढ़ाया जा रहा है यार, मतलब क्या ही चीज़ छूट जाती है जो मैं वहाँ नहीं पढ़ा रहा हूँ या फिर कोई फैकल्टी वहाँ नहीं पढ़ा रहा है। मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस हज़ार प्लस घंटे पढ़ाया जाता है, तो बेस्ट है। अगर आप चाहो तो आप अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ऐप या Adda twenty four seven dot com पर जाके एसएससी का महापैक परचेज कर सकते हो। कोड क्या यूज़ करना है, वाई सेवन सिक्स थ्री। चलिए इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं, इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। क्या कह रहा है हमारे पास, वही लास्ट में क्या है, तीन बटा चार है। लास्ट में क्या है, तीन बटा चार है। कितनी बार है, प्लस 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 तीन बार है, तीन बार डॉट लगा लेंगे। सबसे पहली बार क्या है, दो है, फिर तीन है, फिर एक है। तो सबसे पहली बार दो है, फिर तीन है, फिर एक है। आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अच्छा, सबसे पहले क्या करेंगे, इस दो की चार से गुणा करेंगे, आठ आ जाएगा, आठ और ये तीन ऐड कर लेंगे, आठ और तीन कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। अब क्या करना है दोस्तों, इस तीन को ग्यारह से गुणा करना है, तैंतीस, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री और ये प्लस फोर कर लेना है तो कितना हो जाएगा, thirty seven. Three into eleven thirty three और चार ऐड कर देना तो थर्टी सेवन। फिर इस एक को सैंतीस से गुणा करना है, थर्टी सेवन और इलेवन में ऐड कर देना है, तो थर्टी सेवन और इलेवन में ऐड करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टी एट। तो दोस्तों लास्ट वाले नंबर हमारे पास ये है, तो उत्तर कितना आएगा, अड़तालीस बटे सैंतीस। बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है आपका, उत्तर कितना आएगा, अड़तालीस बटे सैंतीस, डी ऑप्शन। ठीक है, क्लियर है भाई लोग, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अड़तालीस बटे सैंतीस हमारे पास सही उत्तर आ जाएगा इस वाले प्रश्न का।
चलिए अब ये आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, कैसे वाला क्वेश्चन सॉल्व हुआ। <coughs> आइए देखिए, जिसको समझ में आ गया स्पीड बढ़ा भी सकते हैं अगर बाद में देख रहे हैं आप क्लास, अगर अभी नहीं देख रहे हैं तो। एक बटा दस है, एक बटा दस है, एक दो तीन, तीन प्लस है, ये हमारे पास तीन है ना भाई, प्लस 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 तीन बार है, तो तीन ही मैंने डॉट लगा लिए। चलो पहली बार सबसे पहले क्या आएगा, आठ आएगा, फिर छः आएगा, फिर पंद्रह आएगा। तो सबसे पहले आठ आएगा, फिर छः आएगा, फिर हमारे पास क्या आएगा, पंद्रह आएगा। ठीक, आठ छः पंद्रह। अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आठ की दस से गुणा होगी और प्लस ही है तो प्लस कर लेंगे, यहाँ पर प्लस कर लेंगे तो हमारे पास अस्सी और एक इक्यासी। अच्छा फिर क्या करना है, छः को इक्यासी से गुणा करना है, इक्यासी इंटू छः कितना होता है, चार सौ छियासी। फोर, इन दोनों को इंटू करेंगे तो फोर एट्टी सिक्स आएगा, आप गुणा कर लेना फोर एट्टी सिक्स और प्लस टेन करेंगे, प्लस टेन करेंगे ना भाई, इक्यासी को छः से गुणा करेंगे तो फोर एट्टी सिक्स ही आएगा, चार सौ छियासी आएगा। चार सौ छियासी प्लस दस कितना आएगा, चार सौ छियानवे आ जाएगा। अब क्या करना है, अब इस पंद्रह की चार सौ छियानवे से गुणा करनी है और प्लस में इक्यासी कर देना है। ठीक, तो अगर मैं, वैसे तो आप डायरेक्टली भी निकाल सकते हो बट ठीक है, चार सौ छियानवे में अगर पंद्रह गुणा करते हो, देखो वैसे डायरेक्टली आप गुणा कर सकते हो कि रियलिटी में हमारे पास चार सौ छियानवे क्या है, चार सौ प्लस छियानवे, छियानवे क्या लिख सकते हो, सौ माइनस चार, ये रियलिटी में ये है। तो आप पंद्रह को ऐसे गुणा कर रहे हो, चार सौ छियानवे से पंद्रह को गुणा कर रहे हो, मन में तो आप ऐसे करोगे, पंद्रह इंटू चार सौ कितना आ जाएगा, छः हज़ार आ जाएगा। पंद्रह इंटू सौ पंद्रह सौ, पंद्रह सौ में से साठ माइनस करेंगे, पंद्रह सौ में से साठ माइनस करेंगे तो चौदह सौ चालीस, उत्तर आएगा हमारे पास सात हज़ार चार सौ चालीस। तो पंद्रह इंटू चार सौ छियानवे कितना आता है, पंद्रह इंटू चार सौ छियानवे कितना होता है, सात हज़ार चार सौ चालीस आ जाएगा। आप जरा गुणा कर लीजिए, ठीक है, पंद्रह इंटू चार सौ छियानवे आप गुणा कर लीजिए तो हमारे पास पंद्रह सौ और माइनस साठ आएगा तो हमारे पास चौदह सौ चालीस, प्लस करते हैं सेवन फोर फोर जीरो, प्लस करना है एटी वन भी, एटी वन भी प्लस करना है तो हमारे पास वन बारह सेवन फाइव टू वन है ना, इंटू करके प्लस पीछे वाला करना है तो सेवन फाइव टू वन, तो उत्तर आएगा हमारे पास, उत्तर हमारे पास आएगा, इसको हटा देते हैं सबको, इसको सबको हटा देते हैं, ठीक है। तो उत्तर हमारे पास क्या आएगा, सेवन फाइव टू वन बटे में चार सौ छियानवे, डिवाइड कर लेना आप, डिवाइड कर लेना, इसमें से आपका उत्तर निकल जाएगा। वैसे भी चार सौ छियानवे से भाग कर रहे हैं, एक ही जगह चार सौ छियानवे है तो उत्तर निकाल सकते हो कि पंद्रह इंटू चार सौ छियानवे, पंद्रह इंटू चार सौ छियानवे और प्लस में इक्यासी, मतलब यही उत्तर है, यही उत्तर है, डी ही ऑप्शन है, डी ही ऑप्शन है, यही उत्तर आ जाएगा। तो आपने क्या किया यहाँ पर, एक बटा दस लिख दिया, फिर आठ छः और पंद्रह, आठ छः और पंद्रह, आठ को दस से अस्सी प्लस एक इक्यासी, और फिर छः को इक्यासी से चार सौ छियासी प्लस दस चार सौ छियानवे, फिर पंद्रह को चार सौ छियानवे से, ठीक है, सात हज़ार चार सौ चालीस प्लस इक्यासी, दिस अपॉन दिस आ जाएगा, ठीक है, दिस अपॉन दिस, तो यही हमारे पास उत्तर आएगा पंद्रह इक्यासी बटे चार सौ छियानवे, ठीक है।
कुछ ऐसा ही क्वेश्चन, और ये ऐसा क्वेश्चन है, इसको भी आप ऐसा कर सकते हैं, बट इस पर ध्यान देना, यहाँ पर मैंने जानबूझ के आपको ये वाला क्वेश्चन दिया है क्योंकि पैटर्न आपको सारे आने चाहिए ना, पैटर्न आपको सारे आने चाहिए। तो इसमें plus minus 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 plus minus इसमें सब कुछ है, ठीक। तो माइनस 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 और प्लस। अब इसे कैसे करेंगे, कितनी बार है, एक दो तीन चार, चार बार है, तो एक बटा चार लिखेंगे, एक बटा चार लिखेंगे, और हमारे पास एक दो तीन चार, तो चार बार है, तो एक दो तीन चार, चार बार है। सबसे पहले क्या है, चार, फिर तीन, फिर दो, फिर दो, तो फिर यहाँ चार आएगा, तीन, फिर दो, फिर दो, ठीक है। हमें निकालना है क्वेश्चन का आंसर, ठीक, क्लियर है। अब क्या करना है, पहले माइनस है, पहले माइनस करना है, देखो पहले माइनस करना है, तो चार इंटू चार करेंगे, गुणा करेंगे, चार इंटू चार सोलह, और यहाँ पर माइनस, क्योंकि सबसे पहले क्या है, माइनस करना है। सबसे पहले क्या करना है, माइनस, चार इंटू चार सोलह और माइनस, क्योंकि माइनस करना है, तो सोलह माइनस एक कितना आएगा, पंद्रह। अच्छा फिर क्या होगा, तीन इंटू पंद्रह गुणा करेंगे, तीन इंटू पंद्रह पैंतालीस, पैंतालीस आ गया, और हमें क्या करना है, फिर से क्या करना है, माइनस, तो हमारे पास पैंतालीस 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 माइनस चार कितना आएगा, इकतालीस आ जाएगा, इकतालीस आ जाएगा, ठीक। इसको ऐसे लिख लेते हैं यहाँ पर, इकतालीस आ जाएगा, ठीक। ओके भाई लोग, पंद्रह तीय पैंतालीस, पैंतालीस माइनस चार इकतालीस। फिर क्या करेंगे, दो को इकतालीस से गुणा करेंगे, दो को इकतालीस से गुणा करेंगे, कितना आएगा, बयासी। बयासी में से पंद्रह क्या करना है, फिर से क्या करना है, माइनस करना है, तीसरी बार भी माइनस करना है, पहली बार माइनस किया, दूसरी बार माइनस, और तीसरी बार भी क्या करना है, माइनस। दो इंटू पंद्रह इकतालीस कितना होगा, बयासी, बयासी में से पंद्रह गए, सिक्सटी सेवन बचेगा, सिक्सटी सेवन बचेगा। अब लास्ट चीज हमें क्या करनी है, इसको हटा देते हैं। अब क्या करना है, दो को सिक्सटी सेवन से गुणा करते हैं तो वन थर्टी फोर आएगा। वन थर्टी फोर में लास्ट में क्या करना है, प्लस करना है। देखो सबसे लास्ट में क्या करना है, प्लस करना है। दो इंटू वन, दो into sixty seven one thirty four, one thirty four में इकतालीस ऐड करेंगे तो कितना आएगा, वन सेवेंटी फाइव। तो उत्तर क्या आएगा, एक सौ पिछहत्तर बटे एक सौ पिछहत्तर बटे सिक्सटी सेवन, एक सौ पिछहत्तर बटे सिक्सटी सेवन आएगा। मतलब जैसे दो गुना हो जाएगा, लगभग लगभग दो गुना होगा, तो दो गुना, दो गुना ये रहा, तो दो गुना सिक्सटी सेवन, दो से इकतालीस बटे सड़सठ, ठीक। क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो सबसे पहले सोलह और एक माइनस कर दिया। माइनस क्यों किया, क्योंकि हमारे पास सबसे पहले माइनस है, फिर माइनस, फिर माइनस, फिर प्लस। तो सोलह माइनस एक पंद्रह, फिर पंद्रह आया, तो तीन इंटू पंद्रह पैंतालीस, पैंतालीस में चार गए इकतालीस, फिर इकतालीस, दो इंटू इकतालीस बयासी, बयासी में से पंद्रह गए सिक्सटी सेवन, फिर सिक्सटी सेवन, दो इंटू सिक्सटी सेवन एक सौ चौंतीस, एक सौ चौंतीस में से इकतालीस क्या करना है, प्लस करना है, एक सौ पिछहत्तर, तो एक सौ पिछहत्तर बटे सड़सठ आ जाएगा। तो उत्तर हमारे पास इतना आ जाएगा। क्लियर, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। माइनस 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 फिर लास्ट में प्लस। चलिए बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। अब दोस्तों ये तो सारे सारे क्वेश्चंस थे जो मैंने आपको अलग अलग टाइप बताए। वैसे तो पता नहीं कितने कितने भी टाइप निकाल सकते हैं, कोई टीचर कितने भी टाइप बता सकता है, बताता चला जाएगा, बट नॉर्मली यही टाइप रहते हैं। बट एग्जाम में हमारे पास देखो सीजीएल में और सीपीओ में और बहुत सारे एग्जाम्स हैं जो स्टेट के, ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं जहाँ पर ये अननोन रहते हैं, तो यहाँ रिवर्स चलना पड़ता है। देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, तेरह बटे उनतीस, ये किसके बराबर है, तेरह बटे उनतीस के बराबर है, और हमें A plus B plus C निकालना है। तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे करना है, अगर ऐसा क्वेश्चन आपके पास आ जाए तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे डील करेंगे, तो कुछ नहीं करना, रिवर्स कर लेना है। तो इसको आप दिमाग में रखना, रिवर्स फॉर्मूला। अगर रिवर्स जाएंगे तो क्या होगा, तो इसका उत्तर हमारे पास तेरह बटे उनतीस लिखा हुआ है। तो करना क्या है, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो करना क्या है दोस्तों, बहुत ध्यान से देखना। ऐसा क्वेश्चन आए तो क्या करना है, इसको रिवर्स में लिख लेना है, जो भी इसके बराबर दे रखा है उनतीस बटे तेरह। अब ध्यान से देना, सबसे पहले क्या करना है, उनतीस को तेरह से भाग करना है, उनतीस को तेरह से भाग करना है, तो कितना आएगा, तेरह दूनी छब्बीस, फिर क्या शेषफल बचा, तीन। अब ये तीन हमारे पास आ गया, इससे फिर से भाग करना है जो ऊपर हमारे पास था तेरह, ठीक है। शेषफल जो है उसे तेरह से तेरह, तीन कितनी बार चलेगा, चार बार, तीन चौके बारह। अब कितना आ गया, एक। अब एक किसको करेगा, तीन को, जो ऊपर है तीन, तीन, एक तिया तीन, और बस हो गया खत्म। अब जो हमारे पास यहां पर आए हैं, अब जो हमारे पास यहां पर आए हैं, ये, ये और ये, ये हमारे पास हमारा ए है, ये हमारे पास हमारा बी है, ये हमारे पास हमारा सी है। तो हमारे पास ए बी और सी, तो ये दो प्लस चार प्लस तीन हमारे पास कितना आएगा, नौ आ जाएगा। दो प्लस चार प्लस तीन, ये हमारे पास आ जाएगा उत्तर। ठीक है, क्या करना है, रिवर्स कर देना है, फिर भाग करना है। उनतीस को तेरह से भाग किया, तेरह दूनी छब्बीस, कितना बचा तीन, फिर तेरह को करेगा ये तीन, तीन चौके बारह, एक बचा, फिर एक करेगा तीन को, कट जाएगा। ठीक, इसको एक और तरीके से कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है ऐसे ही करना है। इसको एक और तरीके से कर सकते हैं कि अगर मैं क्या करूं, उनतीस बटे तेरह लिख लूं, उनतीस बटे तेरह लिख लूं, तो इसको कैसे करेंगे, ये कैसे, इसको कैसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं दो है ना, तेरह दूनी छब्बीस, तो तीन बटे तेरह है ना। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, और आप ध्यान से देखें इसी चीज को ऐसे लिख सकते हैं, दो प्लस भाई दो बार गुणा होगा दो तेरह, ठीक है, और जो बच जाएगा तीन, तीन बटे तेरह। अब जो यहां पर आया इसको उल्टा करके लिखेंगे, जो यहां पर आया इसको उल्टा करके लिखेंगे और फिर से भाग करेंगे, किससे करेंगे, तीन चौके बारह, तीन चौके बारह, क्या बचेगा, वन बाई थ्री बच जाएगा, करके देख लेना, फोर वन बाई थ्री आएगा। अच्छा, फिर जो यहाँ पर आएगा इसको उल्टा करके लिख लेंगे और ये अब हमारे पास पूरा पूरा डिवाइड हो गया।
कुछ भी नहीं। तो अब हमारे पास देखना जो ये वाली वैल्यूज़ है, ये वाली वैल्यूज़ है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास ए है, ये हमारे पास हमारा बी है, ये हमारे पास सी है। और हमसे पूछा क्या है, A plus B plus C, तो दो चार छः, छः और तीन नौ, ये हमारा उत्तर आ जाएगा। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है? आइए, बिल्कुल सेम ऐसा क्वेश्चन ये वाला है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन ये वाला है। इसके अंदर हमारे पास बिल्कुल सेम वैसे ही करना है दोस्तों। और मैं तो कहूँगा ये पहले वाले ट्रिक अपनाना, पहले वाले ट्रिक अपनाना भैया। ये हमारे पास साठ बटे सत्रह लिख लेना। अब सत्रह इसको साठ को डिवाइड करेगा, एक मिनट रुक जाओ, ठीक। अब क्या आएगा, सत्रह कितनी बार जाएगा, तीन बार जाएगा, इक्यावन आ गया, बचा कितना, नाइन। फिर नाइन क्या ऊपर क्या है हमारे पास, सत्रह है, सत्रह को भाग करेगा तो नौ एकम नौ, कितना शेषफल बचेगा, आठ। अब ये आठ किसको करेगा, ये आठ किसको करेगा, ऊपर क्या है, नौ है, नौ को भाग करेगा तो हमारे पास नौ को भाग करेगा तो आठ एकम आठ, कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। अब एक किसको करेगा, आठ को करेगा, एक अठे आठ, बस। तो हमारे पास क्या क्या आ गया देखो, ये हमारे पास ए आ गया, ये हमारे पास बी आ गया, ये हमारे पास सी आ गया, ये हमारे पास डी आ गया, ठीक है। तो ए बी सी डी, तीन प्लस एक प्लस एक प्लस आठ, तो तीन एक चार, चार एक पाँच, पाँच और आठ हमारे पास कितना हो गया, पाँच और आठ। ये सबको सम करके बताना हमें, A plus B plus C, तो हमारे पास चार पाँच चार पाँच, पाँच और आठ तेरह, उत्तर कितना आएगा दोस्तों, तेरह आ जाएगा। यही चीज़ दोस्तों जो मैंने ऐसे करी है, जो मैंने ऐसे करके दिखाई है कि भाई भाग किया, नौ आ गया, फिर नौ को सत्रह से किया तो एक यहाँ पर नौ आ गया, बच गया, ये आठ बच गया, फिर आठ को फिर नौ से किया तो फिर आठ को पिछले वाले से किया, नौ से किया तो आठ एकम आठ, रिमाइंडर एक, तो एक को फिर पिछले वाले आठ से किया तो ठीक। इसी चीज़ को आप ऐसे भी कर सकते हो कि क्या है, साठ बटे सत्रह है तो कैसे लिख सकते हो, तीन प्लस नाइन बाई सेवनटीन है ना भाई, तीन बार जाएगा सेवनटीन थ्री, अच्छा फिर सेवनटीन बचेगा, सेवनटीन इसको उल्टा लिख लेंगे, इसको उल्टा लिख लेंगे, ये कितना आएगा हमारे पास वन और प्लस एट बाय नाइन आ जाएगा। अब ये हमारे पास जो एट बाय नाइन है इसको उल्टा करके लिख लेंगे नाइन बाय एट, इसे कैसे लिखेंगे यहाँ पर वन वन बाय एट। अब जो यहाँ वन बाय एट आया इसको उल्टा करके लिख लेंगे तो कितना आएगा आठ। तो हमारे पास भाई लोगों जो ये आया है ना, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो ए तीन और एक चार, चार और एक पाँच, पाँच और आठ तेरह, तो उत्तर हमारे पास ए बी सी डी क्या आ गया, तेरह आ गया, ठीक। ऐसा ही क्वेश्चन ये वाला है, ऐसा ही क्वेश्चन ये वाला है। I hope आप इस वाले क्वेश्चन का उत्तर दे पाएंगे और इसका क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर देना मुझे कि इसका उत्तर क्या आ रहा है। कमेंट बॉक्स में आपके लिए है ये क्वेश्चन और हमें क्या निकालना है, A plus B plus C plus D निकालना है। दोस्तों कुछ ऐसे ही महत्वपूर्ण ट्रिक्स जानने के लिए, महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट जानने के लिए आप हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं।
ज्वाइन मतलब आप हमें यूट्यूब पे ज्वाइन कर सकते हैं, लाइक सब्सक्राइबर्स, ये भी एक तरीका है। या एक तरीका क्या है कि आपको थोड़ा सा और डीप जाना है, आपको अपना एग्जाम क्लियर करना है, तो आप हमें पेड बैच में भी ज्वाइन कर सकते हैं, इट्स अप टू यू। और बहुत ही बेहतरीन बात क्या है कि आपको हज़ार दो हज़ार प्लस घंटे इसमें पढ़ाया जा रहा है। इसके अंदर आपके पास मैथ्स है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, जीएस है, करंट अफेयर्स है, ई बुक्स है, टेस्ट सीरीज है, प्रीवियस क्वेश्चन है, मॉक टेस्ट है, गाइडेंस है, डाउट सेशन है, टॉपिक टेस्ट है, तो बहुत कुछ है आपको। डबल वैलिडिटी चल रही है, अगर आपकी इच्छा है तो आप using the code Y seven six three आप इसको ले सकते हैं। आप कहेंगे सर इसे कहाँ लेना है, तो दोस्तों ये आप Adda twenty four seven dot com, अगर वेबसाइट पे जाना चाहते हो तो Adda twenty four seven dot com ये वेबसाइट है। अगर ऐप के थ्रू भी जा सकते हो, मोस्टली बच्चों के पास ऐप होती है अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन, ठीक। तो आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी और थैंक्स फॉर वॉचिंग। आगे भी आपके लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आते रहेंगे। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।